Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं India women versus Pakistan women world cup match जो कि खेला जाएगा बे ओवल में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, कौन से प्लेयर बेस्ट रहने वाले हैं ग्रैंड लीग के लिए, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सो जो लोग नए हैं वो हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे तो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। सो बात करते हैं यहां पर वेन्यू की। सो यहां पर बे ओवल में ही मैच खेला जाएगा। यूजुअली यहां पे बैटिंग फ्रेंडली सरफेस रहता है और अच्छे खासे रन बन जाते हैं। फास्ट बॉलर्स को इनिशियल मूवमेंट मिल सकती है। ऑलरेडी यहां पर एक मैच हो चुका है इस वर्ल्ड कप का जो वेस्ट इंडीज और न्यूजीलैंड का था। वेस्ट इंडीज ने दो सौ उनसठ रन बनाए थे और वहीं उस मैच में अपसेट कर दिया था न्यूजीलैंड को और न्यूजीलैंड की जो टीम है ऑल आउट हो गई थी। दो सौ छप्पन पेसो रन बने थे, लेकिन साथ के साथ जो देखने वाली बात है उन्नीस विकेट्स भी गिरे थे उस मैच में। सो ये वाला जो मैच है आपको एक अच्छा खासा, अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है तो मुझे लगता है दो सौ साठ दो सौ सत्तर रन इंडिया को बनाने चाहिए अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। बात करते हैं दोनों टीम्स की। सो यहां पर पाकिस्तान की तरफ से नाहिदा खान ओपन करती हुई नजर आ सकती हैं सिद्रा अमीन के साथ। यहां पर अगर आ, सिद्रा नवाज इनकी विकेट कीपर हैं, अगर वो उनके खेलने के चांसेस हैं, लेकिन अगर वो नहीं खेलती तो मुनीबा अली को विकेट कीपिंग कराई जाएगी और अगर मुनीबा अली खेलती हैं तो वो ओपन कर सकती हैं, इस चीज का ध्यान रखना है। यहाँ पर फिर जावेरिया खान है, सोहेल है, बिस्वा मारूफ है, यहाँ पर निदा दार है, अलिया रियाज, फातिमा सना, सिद्रा नवाज, डायना बेग और नसरा संधू जो है वो खेलती हुई नजर आ सकती हैं। बात करते हैं इंडिया की तरफ से। सो यहां पर यशी यशिका भाटिया ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी Smriti Mandhana के साथ। शेफाली वर्मा को खेलना चाहिए बट रिसेंट फॉर्म इतनी अच्छी नहीं है, सो उनकी एक प्लेस जो है वो थोड़ी डाउट में रहेगी, उनकी जगह स्नेह राणा को भी खिलाया जा सकता है। यहाँ पर मिताली राज हैं, हरमनप्रीत कौर हैं, ऋचा घोष हैं, दीप्ति शर्मा, पूजा वस्त्राकर, झुलन गोस्वामी, पूनम यादव और गायकवाड़ आपको खेलते हुए नजर आ सकती हैं। बात कर लेते हैं Fan2play- ऐप की। यहाँ पे वुमेन्स का लीडर बोर्ड चल रहा है क्योंकि मैचेस ऐसे टाइम पे हैं साढ़े तीन और साढ़े छह बजे, जो बहुत ही ऑड टाइमिंग्स है, सो काफी कम लोग इसमें खेलने वाले हैं। सो अगर आप सारे मैचेस में ग्रैंड लीग खेलते हो यहाँ पर तो आप ईजिली जो है टॉप रैंक्स ला सकते हो, सो जरूर खेल लेना। लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में, FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर सकते हो। बात करते हैं पाकिस्तान टीम की। सो पाकिस्तान टीम जो है ना, अगर देखा जाए इंडिया और पाकिस्तान में वुमेन्स में, सो इंडिया ही आ, इंडिया काफी स्ट्रांग है, लेकिन पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप के जो वार्म अप मैचेस हुए थे वो दोनों मैच जीतकर आ रही है, तो आप उनको भी हल्के में नहीं ले सकते। दोनों मैच जो थे उनके न्यूजीलैंड के अगेंस्ट और बांग्लादेश के अगेंस्ट, दोनों मैच वो विन करके आ रही हैं। नाहिदा खान ओपन करनी आ, कर, आ, करनी चाहिए। तो यहाँ पर दो मैच जो उन्होंने खेले थे, प्लेयर अच्छी हैं, लेकिन दोनों वार्म अप मैचेस में कुछ खास फॉर्म में नजर नहीं आई थी। पहले मैच में सिर्फ एक रन और दूसरे मैच में बारह रन ही बनाए थे। सिद्रा अमीन की बात करें सो ये प्लेयर एक आपके लिए डिफरेंशियल प्लेयर का काम करके दे सकती हैं अगर खेलती हैं तो, क्योंकि ये बॉलिंग भी कर लेती हैं और पहले मैच में चौंतीस रन बनाए थे वार्म अप मैच में और दूसरे मैच में बारह रन। इनका जो पाकिस्तान की जो मेन प्लेयर्स है ना वो ऑलराउंडर और उनकी बॉलर्स हैं, क्योंकि बॉलर्स भी काफ़ी अच्छी बैटिंग यहाँ पर कर लेती हैं। जावेरिया खान इस टीम की इंपॉर्टेंट बैटर है। सो यहाँ पर दो मैच इन्होंने जो वार्म अप खेले थे उसमें पहले में आठ रन और दूसरे में चवालीस रन बनाए थे, लेकिन एक अच्छी बैटर है। यहाँ पर ओमाइमा सोहेल हैं जो डिसेंट प्लेयर हैं, बॉलिंग कर लेती हैं, थोड़ी बहुत आपको पार्ट टाइम बॉलिंग करके दे सकती हैं जरूरत पड़ती है तो। और जो दोनों वार्म अप मैच है उसमें बॉलिंग इन्होंने करी थी लेकिन विकेट नहीं मिला था और पहले में इकतीस रन बनाए थे और दूसरे में सिर्फ सात रन ही बनाए थे। टीम की कैप्टन और टीम की बेस्ट बैटर आप कह सकते हो वो है बिस्मा मारूफ। सो यहाँ पर दो मैच खेले थे और दोनों मैच में ही एवरेज अच्छी परफॉर्मेंस इन्होंने दी थी, अट्ठाईस और बत्तीस रन। एक डिफरेंशियल प्लेयर का काम करेगी आपके लिए, ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी चॉइस बन जाएंगी क्योंकि सिलेक्शन बिल्कुल नहीं है इनका, ठीक है, लेकिन ये टीम की कैप्टन है और अच्छी प्लेयर है, तो भाई इनको ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई कर लेना। बात करें टीम की मेन प्लेयर जिनके ऊपर ये काफी हद तक मैच डिपेंड करेगा, सो वो है निदा दार। बैटिंग करेंगी, बॉलिंग करेंगी, सो भाई बेस्ट चॉइस रहेगी कैप्टन वाइस कैप्टन की स्मॉल लीग के लिए। आ, जो मैच खेला था वार्म अप में उसमें भी चौवन रन करे थे, एक विकेट भी लिया था और दूसरे मैच में खेली नहीं थी, औरों को चांस दिया गया था वार्म अप मैच में क्योंकि ये टीम की मेन प्लेयर है, आ, लेकिन ये कैप्टन वाइस कैप्टन की बेस्ट चॉइस रहने वाली है स्मॉल लीग में। आलिया रियाज हैं, सिलेक्शन कम है, एक अच्छी differential player, again small league में भी आप इनको कंसीडर कर सकते हैं। दोनों मैच जो इन्होंने खेले थे वार्म अप मैचेस में, पहले में बासठ नाबाद, दूसरे में पैंतालीस नाबाद, तो फॉर्म में है और बॉलिंग भी कर लेती हैं, तो ये अच्छी पिक है और एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी आपके लिए बन जाएंगी। फातिमा सना की बात करें, दो मैच ये वार्म अप खेली हैं, ठीक है, ये इमर्जिंग प्लेयर है, आईसीसी इमर्जिंग प्लेयर थी लास्ट ईयर की, तो ये जो है ना ये इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है, सो ये चीज़ का ध्यान रखना है। दो मैच जो वार्म अप खेले हैं, छह विकेट भी निकाले हैं, रन भी करे हैं, सो ये एक अच्छी चॉइस है। और अगर आप एक डिफरेंशियल वाइस कैप्टन ढूंढ रहे हो स्मॉल लीग में, सो आप फातिमा सना को भी कंसीडर कर सकते हो और ग्रैंड लीग में भी आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। बात करते हैं सिदरा नवाज की, विकेट कीपिंग करती है, ज़्यादा बैटिंग नहीं आती है इनकी, सो खेलती हैं, सो ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। ग्रैंड लीग में अगर बहुत ही सारी ग्रैंड लीग टीम आप बना रहे हो या फिर आप इंडिया के सात प्लेयर लेना चाहते हो और उनमें से विकेट कीपर को अवॉइड करना चाहते हो, उस केस में आप इनको ले सकते हो, अदरवाइज अवॉइड करके चल, आ, चलना है। बात करते हैं बॉलर की, सो यहाँ पर डायना बेग हैं, अच्छी बॉलर हैं। अगर पहले बॉलिंग आती है पाकिस्तान की, सो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। जो एक मैच इन्होंने खेला था वार्म अप में, उसमें एक विकेट निकाला था, दूसरे में बॉलिंग नहीं करी थी। बात करें नाशरा संधू की, दो मैच इन्होंने वार्म अप खेले थे, दो मैच में सात विकेट निकाल के आ रही हैं, अच्छी फॉर्म में है, इंपॉर्टेंट रहेंगी आपके लिए, एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर जाएंगी स्मॉल लीग में भी। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें तो यहाँ पर जो दो बैटर जो इनकी बेस्ट है वो है बिस्मा मारूफ और जावेरिया खान। फिर ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पर निदा दार और अलिया रियाज, फातिमा सना और संधू जो है इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। बात करते हैं इंडिया की, सो, इंडिया भी दोनों मैचेस अपने जीत कर आ रही है साउथ अफ्रीका और वेस्ट इंडीज से। इंडिया की तरफ से ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी यशिका भाटिया, बहुत अच्छी प्लेयर हैं और दोनों वार्म अप मैचेस में अट्ठावन रन और बयालीस रन, सिलेक्शन है ही नहीं, मतलब कोई इन्हें नहीं ले रहा है और ये अच्छी प्लेयर बन जाएगी आपके लिए स्मॉल लीग में भी डिफरेंशियल और ग्रैंड लीग में तो आप इन्हें ना कैप्टन भी ट्राई कर सकते हो क्योंकि प्लेयर अच्छी है ये और इनका सिलेक्शन बिल्कुल भी नहीं है। साथ के साथ ये भी मैं आपको बता दूं कि अभी तक यहां पर इस विकेट पर ना अगर आपने वर्ल्ड कप भी देखा है सो रन्स बन रहे हैं, सो स्टार्टिंग में रन्स बनेंगे भी, सो उसमें टॉप ऑर्डर अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है। सो एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर आपके लिए बन, बन जाएंगी अगर आप इन्हें लेते हैं। Smriti Mandhana इंपॉर्टेंट है, पहला जो मैच था उसमें रिटायर्ड हर्ट हो गई थी, लेकिन फिर अगले मैच में छियासठ रन करे हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस बन जाएगी। अगर आप किसी बैटर को कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना चाहते हो तो आप Smriti Mandhana को बना सकते हो। शेफाली वर्मा है, मुझे लगता है कि खेलना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, रिसेंट फॉर्म अच्छी नहीं है बट स्टिल वर्ल्ड कप में शेफाली वर्मा जैसे प्लेयर को खेलना चाहिए। मैं तो अगर मतलब मैं मैनेजमेंट तो नहीं हूं लेकिन खेलना चाहिए और अगर खेलती हैं तो एक बहुत अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर का काम कर जाएंगी क्योंकि ये प्लेयर अच्छी है, ठीक है। रिसेंट फॉर्म अच्छा भले ही ना रहा हो लेकिन ऐसे प्लेयर वर्ल्ड कप में ये चल सकती हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। और वन डाउन खेलेंगी अगर आती हैं तो एक पहले मैच में बैटिंग नहीं करी थी वार्म अप में, दूसरे में जीरो पर ही आउट हो गई थी, लेकिन एक अच्छी डिफरेंशियल प्लेयर खेलती हैं, so captain vice captain grand league में भी ट्राई कर लेना। मिताली राज टीम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी, बहुत अच्छी जो फॉर्म में भी है, लेकिन रिसेंट जो वार्म अप मैच हुई उसमें ज़्यादा कुछ नहीं किया, बट ओवरऑल बहुत अच्छी प्लेयर है, लेजेंड खिलाड़ी हैं और ये वाला वर्ल्ड कप जीतना चाहेंगी मिताली राज क्योंकि हो सकता है लास्ट वर्ल्ड कप हो इनका, तो यहाँ पर मिताली राज इंपॉर्टेंट है। कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहेगी अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है। अगर चेस कर रही है तो उस केस में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ना करना, लेकिन बैटिंग फर्स्ट करते हुए कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो। हरमनप्रीत कौर है, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, वार्म अप मैच में भी सेंचुरी लगा चुकी हैं और दूसरे मैच में बैटिंग नहीं करी थी और इंपॉर्टेंट प्लेयर है, जरूरत आने पर बॉलिंग भी कर देती हैं और इंडिया पहले बैटिंग करती हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगी। उस केस में आप इन्हें ज़रूर ट्राई कर सकते हैं अपनी टीम में और captain vice captain grand league में कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर दीप्ति शर्मा की, ये खिलाड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर शेफाली वर्मा नहीं खेलती बाई चांस और उनकी जगह किसी ऑलराउंडर को प्रेफरेंस मिलती है तो हो सकता है दीप्ति शर्मा को प्रमोशन मिल जाए वन डाउन का, इस चीज़ का भी ध्यान रख के चलना है, ठीक है। और इंपॉर्टेंट रहेंगी, कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइस रहेंगी, ये काफ़ी सेफ चॉइस रहेगी स्मॉल लीग में और बेस्ट चॉइस भी रहेंगी स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन की। जो दो मैच खेले थे, एक पहले मैच में पांच रन ही किए थे, लेकिन सेकंड मैच में इक्यावन रन और दो विकेट लिए थे और फर्स्ट मैच में बॉलिंग ही नहीं करी थी ज्यादा, मतलब करी ही नहीं थी। सो यहाँ पर सेकंड मैच में थोड़ी प्रैक्टिस करी है, सो इक्यावन रन और दो विकेट, और इनका ध्यान रखना इनका प्रमोशन मिल सकता है अगर शेफाली वर्मा नहीं खेलती हैं तो। बात करते हैं ऋचा घोष की, काफ़ी अच्छी अटैकिंग खिलाड़ी मिल गई है टीम इंडिया को, विकेट कीपर जो चौके छक्के लगा लेती हैं। सो इंडिया अगर पहले बैटिंग कर रही है ना तो ऋचा ऋचा घोष अच्छी पिक रहेगी। इवन अगर आप ओवरऑल तीनों विकेट कीपर देखे जाएं जो ऑप्शन अवेलेबल है उनमें भी बेस्ट चॉइस जो है ऋचा ऋचा घोष ही रहेंगी और एंड में आके अच्छी हिटिंग कर लेती हैं। सो आपको ऐसी खिलाड़ी हैं जो तीस बॉल पे चालीस पचास रन बनाकर दे सकती हैं। यहाँ पर बात करते हैं पूजा वस्त्राकर की, ठीक खिलाड़ी हैं। सेकंड मैच में जो पहले में विकेट नहीं मिले थे लेकिन सेकंड में तीन विकेट निकाल के आ रही हैं। अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है तो आप वस्त्राकर को ट्राई कर सकते हो, एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन जाएंगी। झूलन गोस्वामी को विकेट नहीं मिले वार्म अप में लेकिन इंपॉर्टेंट रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए। अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस, बहुत एक्सपीरियंस है और ज़रूरत आने पर बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेती हैं, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर ज़रूर रहेंगी। पूनम यादव आ, खेली आ, दोनों मैच में जो ज़्यादा कुछ खास नहीं किया लेकिन इन्हें विकेट्स मिल जाते हैं। सो अगर आप इंडिया पहले बॉलिंग करती है और आप आउट एंड आउट इंडिया के फेवर में टीम बनाना चाहते हो सो आप इंडिया के तीन से चार बॉलर लेकर जा सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर गायकवाड़ की, काफ़ी अच्छी फॉर्म में है, काफ़ी अच्छी बॉलर है, इंपॉर्टेंट रहेंगी। यहाँ पर चार विकेट निकाले थे पहले वार्म अप मैच में और सेकंड दूसरे में निकाले थे दो विकेट, सो इंपॉर्टेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉलर ये रहने वाली है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की, सो इंडिया की तरफ से मंदना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, मिताली राज, हरमनप्रीत कौर, यहाँ पर दीप्ति शर्मा, झूलन गोस्वामी और गायकवाड़ इंडिया के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। बात करें small league captain vice captain की, सो यहाँ पर दीप्ति शर्मा, निदा दार, मंदना और मिताली राज अच्छी चॉइस रहेंगी स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग की बात करें सो भाटिया को आप कर सकते हो, हरमनप्रीत कौर अच्छी ऑप्शन रहेगी ग्रैंड लीग में और यहाँ पर फातिमा सना को भी कर सकते हो ग्रैंड लीग में। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। तो हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शन है जो खेल सकते हैं। ऋचा घोष इंडिया की तरफ से खेलने वाली हैं, यहाँ पर सिदरा नवाज और यहाँ पर अली जो है वो खेल सकती हैं। यहाँ पर अगर देखो नवाज खेलते हैं तो बहुत ही नीचे बैटिंग करती हैं, तो उनको लेने का मतलब इतना कोई फ़ायदा है नहीं उस केस में, लेकिन वो हो सकती हैं अगर आप इंडिया के सात प्लेयर लेना चाहते हो और ऋचा घोष को आप अवॉइड करना चाहते हो, सो आप एक जस्ट कि एक सातवां प्लेयर भी हम ले पाएँ उस केस में आप दूसरे विकेट कीपर को प्रेफरेंस दे सकते हो। मुनीबा अली की बात करें, ओपन खेलती हैं सो ओपन कर सकती हैं, सो आप इनको अगर खेलती हैं सो ट्राई जरूर कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए मैंने ऋचा घोष को लिया। ऋचा घोष अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है सो इंपॉर्टेंट रहेंगी क्योंकि एंड में आके अच्छी खासी हिटिंग कर देती हैं। बैटिंग सेक्शन से जो दो प्लेयर हमारे पास होनी चाहिए वो है मंदना और मिताली राज, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं टीम के लिए। कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस है। यहाँ पर यहाँ पर खान है दोनों, यहाँ पर अच्छी प्लेयर जो है वो यहाँ पर जावेरिया खान है, यहाँ पर आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। बात करें शेफाली वर्मा की और यहाँ पर भाटिया की। देखो दोनों खेलती हैं, सो दोनों आपके लिए अच्छी पिक बन जाएगी। भाटिया का सिलेक्शन है ही नहीं, लेकिन प्लेयर अच्छी हैं। अगर आप इन्हें रिस्क लेकर ट्राई करना चाहते हो, अगर आप किसी एक प्लेयर को ड्रॉप करना चाहते हो, सो आप इनको ट्राई कर सकते हो, इस चीज़ का ध्यान रखना है। वर्मा भी खेलती हैं, सो एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी बन जाएगी। यहाँ पर सिद्रा अमीन है जो खेलती हैं तो ओपन कर सकती हैं, प्लस आपको ओवर करके भी दे सकती हैं, सो आप उनको भी प्रेफरेंस दे सकते हैं। अभी के लिए मैंने यहाँ पर जावेरिया खान के साथ गया हूँ। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, सो दीप्ति शर्मा मेरे पास होंगी होंगी। यहाँ पर निदा दार जो दो खिलाड़ी हैं जो होने ही होने चाहिए। यहाँ पर हरमनप्रीत कौर हैं जो बैटिंग फर्स्ट करते हुए काफी इंपॉर्टेंट है। चेजिंग करते हुए आप चाहो तो अगर आपको लगता है कि यार इंडिया कंफर्टेबली विन कर जाएगी और टॉप ऑर्डर फायर करेगा, सो चेस करते हुए आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, लेकिन मैंने अभी के लिए यहाँ पर तीनों ऑलराउंडर के साथ गया हूं। आलिया रियाज ये वही खिलाड़ी है जिनका मैंने बताया कि वार्म अप मैचेस में दोनों मैच में नॉट आउट गई हैं और एक अच्छी ऑलराउंडर है, फॉर्म में भी है, सो आप इनको भी अपनी टीम में ले सकते हैं। मारूफ की बात करें, टीम की कैप्टन है, सिलेक्शन बिल्कुल कम है, सात परसेंट सिलेक्शन है, सो ये आपके लिए ग्रैंड लीग की दोनों बहुत अच्छी पिक्स रहेंगी, ध्यान रखना है। बात करते हैं बॉलिंग सेक्शन में, सो यहाँ गायकवाड़ को मैं अपनी टीम में लेके ही जाऊंगा, काफी अच्छी बॉलर भी हैं और रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है। आ, गोस्वामी को मैं लेकर जाऊंगा क्योंकि एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है और विकेट्स निकाल सकती हैं, ज़रूरत आने पर बैटिंग भी कर लेंगी। सो ये दोनों मेरे पास आ गई हैं। संधू आ, मैं लेकर जा रहा हूं, आप देखो यहाँ पर बैक को भी ले सकते हैं, आज जो अच्छी बॉलर हैं और काफ़ी लोग इनको ले भी रहे हैं, सो आप इनके साथ भी जा सकते हैं। मैं यहाँ पर संधू के साथ गया हूँ, बहुत अच्छी रिसेंट फॉर्म है, विकेट्स निकाल के आई है, दो मैच में सात विकेट वार्म अप मैच में, सो मैं इनके साथ गया हूँ। अब हमारे पास एक खिलाड़ी बच रहा है ऑप्शन का, सो आप उसमें क्या कर सकते हैं, अगर देखो यहां पर एक खिलाड़ी अब हमें लेना वो पाकिस्तान का ही पड़ेगा क्योंकि हमारे पास इंडिया के सात प्लेयर हो चुके हैं। सो यहां पर आप क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पर मारूफ को ले नहीं पाएंगे, लेकिन अगर ऐसी ऐप पे खेल रहे हो जहां पर क्रेडिट का इशू नहीं है तो आप मारूफ को ले सकते हैं। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, बैक को ले सकते हैं या फिर यहाँ पर सना को ले सकते हैं। मैं सिलेक्शन जिनका बिल्कुल ही कम है फातिमा सना को, उनके साथ जा रहा हूँ, चार परसेंट सिलेक्शन है, लेकिन ये प्लेयर बहुत अच्छी हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों करके आपको दे देंगी, सो मैं इनके साथ जा रहा हूँ। सो ये जो है मेरी टीम बन रही है, ठीक है। इसमें कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। अगर यहाँ पर आप ट्राई करना चाहते हो, सपोज करो अगर आप यहाँ पर इंडिया का ओपनर भी लेना चाहते हैं भाटिया को, सो उस केस में आपको क्या करना होगा, आपको जावेरिया खान ड्रॉप करके यहाँ पर ऋचा घोष की जगह जो भी विकेट कीपर खेलेगा उसको लेकर यहाँ पर आप भाटिया ले पाएंगे। इस तरीके से आप ये भी एक ऑप्शन है जो कर सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान रखना है। लेकिन अभी के लिए जो है मैंने जावेरिया खान को लिया है और यहाँ से मैंने ऋचा घोष को लिया है। सो ये जो है मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है, इसमें एक से दो चेंजेस हो सकते हैं। भाटिया को मैं लेने की कोशिश करूंगा, इवन शेफाली वर्मा भी अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी हैं। सो ये जो है मेरी टीम है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो यहाँ पर दीप्ति शर्मा, निदा दार, मिताली राज और मंदना जो है बेस्ट ऑप्शन रहेंगी।
मैं यहाँ पर अभी के लिए दीप्ति शर्मा को कैप्टन किया है और निदा दार को वाइस कैप्टन। आप अपोजिट भी कर सकते हैं, जिसकी पहले बैटिंग आए आप उसको प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो ये रहेगी मेरी स्मॉल लीग की टीम। फाइनल टीम आपको जो है टेलीग्राम पर मिल जाएगी, सो टेलीग्राम पर जुड़ जाना। बात करते हैं ग्रैंड लीग की, सो उससे पहले मैं आपको Fan2play ऐप की टीम दिखा देता हूं। सो ये रहेगी Fan2play ऐप की मेरी टीम। यहाँ पर मैंने बिस्वा मारूफ को भी ले लिया है, क्योंकि यहाँ पर आप ऑलराउंडर जो है वो पाँच ले सकते हो और बैट्समैन सिर्फ दो भी लेकर जा सकते हो। सो ये मेरी टीम यहाँ पर रहने वाली है। क्रेडिट का यहाँ पर कोई इशू नहीं आता है, सो डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। FORTUNE यहाँ का रेफर कोड है। आ, बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो, दो टीम्स मैंने क्रिएट करी हैं, एक करी है मैंने आ, इंडिया के फेवर में। सो यहाँ पर मंदना को जो कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन जो है ओपनर को ही भाटिया को ही किया है कि अच्छी खासी इनिंग्स जो है दोनों खेलती हैं। फिर यहाँ पर दीप्ति शर्मा वो विकेट्स निकाल ही लेती हैं। फिर हरमनप्रीत को प्रमोशन मिल जाए सो वो रन्स कर दें। सो इस तरीके से मैंने ये टीम बनाई है और इसमें यहाँ पर संधू को ड्रॉप करके मैंने मारूफ को अपनी टीम में रखा है। सो ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम नंबर वन है। ग्रैंड लीग टीम नंबर टू की बात करें सो इसमें मैंने दोनों जो इंडिया के एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं उनको कैप्टन वाइस कैप्टन दी है, वो है मिताली राज और साथ के साथ झुल्लन गोस्वामी। सो इनको मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन किया है। सो ये रहेंगी मेरी ग्रैंड लीग की टीम्स। आप इसमें चेंजेस कर सकते हैं, चाहो तो सेम टीम के साथ भी जा सकते हैं और मल्टीपल टीम्स भी लगा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस कौन होने वाली है और क्या लगता है कल कौन जीतने वाला है और कितने एक्साइटेड आप हैं। सो कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो और जुड़ जाओ हमारे साथ Fantasy Fortune Telegram channel पर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी।